deled first year के इंग्लिश के पार्ट वन के दोस्तों हम दो यूनिट डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें हमने पहले यूनिट में एल और एस यानी कि लिसनिंग और स्पीकिंग डिस्कस करी थी और दूसरे यूनिट में हमने आर डिस्कस करी थी यानी कि रीडिंग के बारे में जाना था। और अब दोस्तों तीसरा जो यूनिट है आपका वो है इन्हेंसिंग राइटिंग एबिलिटीज़ का, जो कि आपके डब्लू को पूरा करते हुए आपका एल एस आर डब्लू का जो कौशल है, जो स्किल है, उसके बारे में पूरी जो तीन यूनिट है वो आपके इसमें रहने वाली है। तो इन्हेंसिंग राइटिंग एबिलिटीज़ का हिंदी अर्थ होता है राइटिंग, लिखित जो हम बात करते हैं, लिखने की कला को, लिखने की योग्यता को बढ़ाना, इसका हिंदी अर्थ होगा। तो, तो इसके बारे में जानेंगे कि किस प्रकार से बढ़ा सकते हैं। सारे जो मेजर पॉइंट्स हैं इसके सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो आपको पूरा देखना है और हमारे चैनल Lokme Studies पर अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट भी करना है। सबसे पहले हम जानते हैं राइटिंग होती क्या है। तो writing is called a creative art. Writing को बुलाया जाता है एक क्रिएटिव आर्ट यानी कि रचनात्मक कला के रूप में। वेयर the writer paints, जहाँ पर राइटर जो होता है पेंट करता है, रच, रचता है his own world of words, उसकी पूरी दुनिया, शब्दों की पूरी दुनिया को जहाँ पर राइटर रचता है उसे हम राइटिंग बुलाते हैं। The writing skill is very important for academic life. Writing skill जो होती है वो हमारी शैक्षिक जो लाइफ होती है, आपका जो अकेडमिक सेशन रहता है उसमें राइटिंग स्किल्स जो होती है वेरी इंपॉर्टेंट रहती है जब आप पढ़ाई करते हो। The learners have to write expectations, dreams and problems E T C, इस तरह से। तो लर्नर्स जो होते हैं जो राइट करते हैं एक्सपेक्टेशन यानी कि अपेक्षाएं, ड्रीम्स, प्रॉब्लम्स, अपने सपने, अपने प्रॉब्लम्स को लिखते हैं। तो इस तरह से आपको ये मेजर पॉइंट याद करना है, क्योंकि दोस्तों राइटिंग क्या होता है डिफाइन कीजिए, इस तरह से भी आपको प्रश्न पूछ सकता है। तो इसके बारे में आपको इस पॉइंट को थोड़ा सा ध्यान में रखना है। अब बात करते हैं दोस्तों सेकेंड हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है पर्सनल लेटर क्या होता है। पर्सनल लेटर के बारे में दोस्तों दो तरह के प्रश्न आ सकते हैं। एक तो आपको पर्सनल लेटर होता क्या है ऐसा पूछ सकता है, या फिर आपको कोई सिचुएशन दे देगा और उस पर आपको पर्सनल लेटर लिखवाएगा। आपने दोस्तों छोटे कक्षाओं में आपने दोस्तों छोटी कक्षाओं में काफ़ी लेटर, एप्लीकेशन वगैरह पढ़े होंगे, तो आपको दोस्तों उसी ज्ञान को आधार बनाते हुए उसी के आधार पर आपको इस बार भी करना है। तो इसमें थोड़ा सा हम जानते हैं यहाँ पर लेटर क्या होता है, पहले पर्सनल लेटर क्या होता है इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। पर्सनल लेटर क्या होता है पहले थोड़ा सा इसके बारे में जानते हैं। तो personal letter mean a letter write to, personal letter क्या होता है थोड़ा सा इसके बारे में जानते हैं पहले। तो personal letter mean a letter written to a friend and relatives. जो लेटर जो होता है पर्सनल वो फ्रेंड्स को और रिलेटिव्स को, रिश्तेदारों को लिखा जाता है। Such letter like application, application की तरह होता है, are divided into different parts, जो कि डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइडेड रहता है। These parts are explained below, जो कि नीचे एक्सप्लेन करे हुए हैं। आइए बात करते हैं। पहला इसका पार्ट है सेंडर्स एड्रेस। सबसे ऊपर आपको सेंडर्स एड्रेस लिखना है। अब देखिए सारे जो मेजर पॉइंट है उसके आधार पर मैं सिर्फ पॉइंट पॉइंट बता सकता हूँ, बट आपको थोड़ा सा डिटेल में इसके बारे में जानना है, क्योंकि आपके यहाँ पर एक निबंधात्मक प्रश्न ये आ सकता है। यहाँ पर आपको लेटर क्या होता है, पर्सनल लेटर क्या होता है, इसके बारे में पूछ सकता है, या फिर आपको एक सिचुएशन देकर के लेटर लिखवा सकता है। तो थोड़ा सा डिटेल में आपको इसको समझना है। तो सेंडर्स एड्रेस क्या होता है, तो this is written on the top right hand corner on the page, top right hand पे लिखा हुआ होता है कॉर्नर पे। At the end of the address, address के एंड में। आफ्टर कम्स डेट, डेट आती है फिर ऑफ द डे, जिस दिन आप लेटर लिख रहे हैं। When the letter is written, जिस दिन लेटर लिखा गया है उस दिन की डेट आपको उसके बाद में डालनी होती है। सबसे पहले आपको एड्रेस डालना होता है, फिर उसके बाद में आपको डेट डालनी होती है जब आप लेटर लिख रहे होते हैं। इस तरह से आपको डिटेल में वहाँ पर आंसर अगर आपके ये निबंधात्मक प्रश्न पूछता है तब आपको डालना है। अगला है सैल्यूटेशन। सैल्यूटेशन देखिए इसका हिंदी अर्थ आप इस तरह से ले सकते हैं। जैसे आपने सबसे पहले सेंडर्स एड्रेस लिखा, उसके तुरंत नीचे आप लिखते हैं डियर राकेश, या डियर आप लिख देंगे मम्मी, या डियर फादर, या डियर सिस्टर, इस तरह से जो लिखते हैं उसको सैल्यूटेशन कहते हैं। सैल्यूट करना, आदर करना, आप इस तरह से इसका हिंदी अर्थ ले सकते हो। When a letter is written to a friend he is addressed as dear Rahul, dear Suresh, इस तरह से। और but is but is the personal but is the personal letter is written to a relative, यानी कि रिलेटिव को जब आप पर्सनल लेटर लिखते हो तो सच एज मदर, सिस्टर और brother, father, my dear father, my dear sister, इस तरह से आपको लिखना उसमें होता है। ये मेजर पॉइंट आपको ध्यान रखना है। थर्ड बात करते हैं the body of the letter. Body letter की क्या कैसे आपको लिखनी है, तो ये पर्सनल तो ये personal must be simple as well a pleasant to read, जो कि सिंपल हो, पढ़ने में आसानी से पढ़ सकें। The tone of the language of the letter must be intimate and personal, जो पर्सनल होनी चाहिए और इंटीमेट आसान होनी चाहिए, जो कि आप आसानी से उसका जो हिंदी अर्थ है वो कर सको और आसानी से उसकी जो भावनाएं हैं उनको ठीक तरीके से समझ सको। तो इस तरह से आपको थर्ड इसमें पार्ट में लिखना है। चौथे पार्ट की बात करते हैं। चौथा पार्ट है द सब्सक्रिप्शन. सब्सक्रिप्शन में देखिए जब आप लास्ट में जब बात आ जाती है तो एप्लीकेशन के लास्ट में हम यहाँ पर योर फेथफुली, योर ओबीडियंटली इस तरह से लिखते हैं, तो आपको लेटर में भी इस तरह से लिखना होता है। तो उसी के लिए रिगार्डिंग यहाँ पर बताया गया है कि a very common style to end a letter to a friend is your sincerely, your truly, तो फ्रेंड को हम इस तरह से लिख देंगे। Which is also used for a near relative on son daughter can also write your loving son, your loving daughter, इस तरह से आपको लिखना होता है रिलेटिव्स के लिए। आगे बात करते हैं, इतना सब कर देने के बाद में आपको लास्ट में पांचों पॉइंट आपके सिग्नेचर भी करने होते हैं। तो there is no need to full signature. इसमें देखिए पर्सनल लेटर में आपके सिग्नेचर की इतनी खास ज़रूरत नहीं रहती है, क्योंकि आप जो पर्सनल लेटर है वो उसे भेज रहे हो जिसे आप खुद भी जानते हो और वो अगला भी आपको जानता है, तो वहाँ पर फुल सिग्नेचर की ज़रूरत नहीं रहती है। आप सिंपली अपना नाम इस तरह से लिख सकते हो। तो ये दोस्तों आपके लेटर का फॉर्मेट हो गया है। इसके साथ ही दोस्तों आपको दो चार लेटर की प्रैक्टिस भी कर लेनी है। अगर आपको ठीक तरीके से नहीं आता है तो, तो आप क्या करेंगे, जब आपके इस तरह का क्वेश्चन आ जाएगा एग्जाम में तो आपको कोई भी सिचुएशन मिले आपको सेम फॉर्मेट में अपना लेटर लिख देना है।
अगला हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, what do you mean by manipulating the script of language. तो मैनिपुलेटिंग का मतलब होता है हेरफेर करना, द स्क्रिप्ट ऑफ लैंग्वेज यानी कि भाषा की लिपि में हेरफेर करने से क्या अर्थ है, क्या आप समझते हैं, तो इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। तो यहाँ पर देखिए डेवलपिंग राइटिंग स्किल्स, तो आपकी राइटिंग जो स्किल्स होती है उनको डेवलप करना सीखना होता है। पहले देखिए आपकी आज जो राइट हैंड राइटिंग है, अगर आप थोड़ी और प्रैक्टिस करते हैं तो आज जो हैंड राइटिंग है उससे कल तक बेहतर और हो जाएगी। तो इस तरह से डेवलपिंग उसमें जो विकसित उसको करना, इस तरह से आपको लेना है। सेकंड है manipulating the script of language, तो स्क्रिप्ट में जो लिखित जो भाषा है, लिपि है, उसमें मैनिपुलेटिंग यानी कि हेर फेर करना। तो forming the shape of letters, तो लेटर्स के जो शेप है वो बदलती रहती है। Using the spelling system, spelling का सिस्टम भी बदलता रहता है। और पंक्चुएशन यानी कि जो विराम चिन्ह है वो भी आपको लगाना होता है। इस तरह से आप जो लैंग्वेज होती है उसको डेवलप कर सकते हो। अगला है मैकेनिक्स ऑफ राइटिंग, राइटिंग की मैकेनिक्स क्या है, तो इसमें आपको लिखना है write is not an easy task, writing जो लिखना होता है वो एक आसान काम नहीं है। The learners are required to have knowledge of letters, learner को लेटर्स का पूरा नॉलेज होना चाहिए कि कब मैं कुछ बोल कुछ और रहा हूँ, आप लिख कुछ और रहे हैं, तब फिर मामला गड़बड़ा जाएगा। अगला है इन्हेंसिंग राइटिंग एबिलिटीज़ यानी कि राइटिंग एबिलिटीज़ को बढ़ाना। The writing is placed is the last in all L S R W के क्रम में, but it is very important compare to others, तो अदर लोगों के साथ भी कंपेयर करके उसको देखना होता है और सबसे अच्छा करना होता है। पांचवा है पर्पज़ ऑफ राइटिंग, राइटिंग का उद्देश्य अगर आपको पता होता है तब आप उसमें पूरा ध्यान लगा करके कर पाओगे। तो in the process of communication the writing is productive skill, writing जो है वो उत्पादित जो स्किल जो कौशल हो जाता है वो हो जाता है यहाँ पर। तो इस तरह से आपको थोड़ा सा हिंदी अनुवाद करने की कोशिश करनी है। इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हमारा अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है what do you know about writing exercises in the later stage. तो बड़े स्केल पर आप राइटिंग एक्सरसाइज से क्या समझते हैं इसके बारे में बात करते हैं। देखिए इसमें आपको फर्स्ट पॉइंट यहाँ पर ऐड करना है writing sentences from the structural table, तो संरचनात्मक जो टेबल होती है उसके द्वारा सेंटेंसेज लिखना और राइटिंग वर्ड्स शब्दों को लिखना, writing sentences from pictures photo से आपको सेंटेंस लिखना और शोइंग एक्शंस एक्शन वगैरह से लिखना। और चौथा पॉइंट है इसमें writing sentences with the help of substitutional table. Substitutional table का दोस्तों हिंदी अर्थ शायद तक स्थापन सारणी ऐसा कुछ होता है, आप इसको एक बार और कंफर्म कर लें। और ये जो टेबल होती है वो प्रिपेयर्ड होती है, टीचर के द्वारा तैयार की गई होती है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हमारा अगला पॉइंट है पांचवा point answering question with pictures, तो पिक्चर्स के साथ में क्वेश्चन का आंसर देना। Writing sentences with para as a model, तो एज ए मॉडल के तौर पर सेंटेंसेस लिखना। डिक्टेशन एक्सरसाइजेज यानी कि श्रुत लेख की प्रैक्टिस करना। रिडल्स यानी कि होता है पहेली और पजल्स आप जानते ही हैं। क्रॉस वर्ड्स यानी कि जो वर्ड्स जो क्रॉस होती है मीनिंग को ठीक करना, इस तरह से भी आप सीख सकते हैं। Writing some sentences using the information in the chart, तो चार्ट्स के अंदर जो इन्फॉर्मेशन होती है उनको कलेक्ट करके, उनकी इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करके आप सेंटेंसेस जो लिखते हैं उसके आधार पर सीख सकते हैं।
आगे दोस्तों अगला है answering questions based on pictures of railway station, a zoo, a stall, a market scene और हिल स्टेशन आदि की जो पिक्चर्स होती हैं उनके आधार पर, उनके बेस पर आप क्वेश्चंस का आंसर दें। इस तरह से भी आप सीख सकते हैं। अगला है writing a para with clues about an animal. तो एनिमल आदि के बारे में जो क्लूज होते हैं, जो सबूत होते हैं, उनके आधार पर भी आप राइटिंग एक पैराग्राफ आप लिख सकते हो। तो आपको इन सभी को दोस्तों ठीक तरीके से याद कर लेना है। साथ ही साथ दोस्तों जो मैंने आपको वीडियो में बताया है कि आपको लेटर और एप्लीकेशन आदि पर भी ध्यान देना है, तो उनको भी आपको क्लियर कर लेना है। जल्दी मिलेंगे अगले यूनिट के साथ, तब तक दोस्तों आप अपनी तैयारी को ठीक तरीके से करते रहें और बने रहें Lokme Studies चैनल के साथ। Thank you.